क्योंकि पढ़ना तो पड़ेगा, सिलेक्शन चाहिए तो पढ़ना तो पड़ेगा। तो ध्यान रखना, अगर मेहनत नहीं की तो ड्रॉप लेना पड़ेगा। और आप में से मुझे नहीं लगता ऐसा कोई बच्चा होगा, सिंगल बच्चा भी जो ये चाहता मैं ड्रॉप लूं। जो ऑलरेडी ड्रॉप ले चुका है उसको अब वापस नया ड्रॉप नहीं लेना है, अब हमको इसी बार सेलेक्ट होना है। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताना कि हाँ भैया मैं रेडी हूं, बस अब देर है मुझे धक्का लगाने की। हेलो एंड welcome everyone, एक बार फिर से सभी का स्वागत है जय अकेडमी के इस प्लेटफॉर्म पे। मैं आपका बड़ा भाई जय एक बार फिर से इंपॉर्टेंट चीजें डिस्कस करने के लिए आया हूं। बहुत सारे आप में से मेरे छोटे भाई बहन जो हैं, जो ट्वेल्थ का एग्जाम पास कर चुके हैं या ट्वेल्थ का एग्जाम जस्ट होने वाला है उनका, तो उनके मन में कहीं ना कहीं एक डर है कि भैया हम कैसे अभी एम्स की तैयारी स्टार्ट करें। एम्स अपने आप में बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है, आप सभी जानते हो, और वहां से bsc nursing करने का मतलब है कि आप कहीं ना कहीं अपने जो एमबीबीएस के सपने को थे वो साकार कर रहे हो कहीं ना कहीं, क्योंकि सिमिलर चीजें हैं आपकी, चाहे प्रेस्टीज लेवल पे बात करो, चाहे आप इकोनॉमी लेवल पे बात करो। अगर आप किसी बच्चे के पेरेंट्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आपको भी मैं कहना चाहूंगा कि अगर आप नीट का सोच रहे हो कि हाँ बियॉन्ड चला गया है या फिर कट ऑफ लेवल है या फिर हम फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी है हमारी कि हम नहीं अफोर्ड कर सकते या बच्चे को हम तीन चार साल ड्रॉप नहीं करवा सकते, तो अब मैं आपको बोलूंगा AIIMS BSc nursing अपने आप में बहुत प्यारा, बहुत अच्छा स्कोप है। सबसे पहले मैं आपको एम्स के बारे में बताऊंगा कि एम्स क्या चीज है। AIIMS All India Institute of Medical Science, India में नहीं इवन वर्ल्ड में टॉप 15 मेडिकल इंस्टीट्यूट, या फिर मैं बोलूं टॉप 15 एग्जाम्स बोलूं, टॉप 15 यूनिवर्सिटीज बोलूं, उनके अंदर ये आता है पूरे वर्ल्ड वाइड। अब यहां पे बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, पैरामेडिकल कोर्सेज होते हैं, bsc nursing कोर्सेज होते हैं और एमबीबीएस कोर्सेज भी होते हैं। तो यहां पे अभी जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं आपके bsc nursing को लेके। अगर मैं ओवरऑल बात करूं यहां पे, तो आपके पास में bsc nursing को लेके इंडिया के अंदर जो 20 एम्स हैं, एंड अभी और एम्स खुल रहे हैं लगातार, 24 एम्स हो जाएंगे कुछ दिनों के अंदर या कुछ महीनों में, उनमें से करीब करीब 16 एम्स के अंदर आपका bsc nursing का कोर्सेज स्टार्ट है और वहीं 11 एम्स में आपके पैरामेडिकल के कोर्सेज स्टार्ट हैं। ध्यान रखिएगा, पैरामेडिकल के अंदर बहुत सारे कोर्सेज आते हैं, मोर देन 10 कोर्सेज पैरामेडिकल में आते हैं। जरूरी नहीं है कि हर दर को हर 10 कोर्स हर एम्स में हो, कुछ एम्स में सारे कोर्सेज हैं, कुछ एम्स में कुछ गिने चुने कोर्सेज हैं। तो आपको अपनी प्रायोरिटीज चुननी होती है जब आप काउंसलिंग करते हो। अब मेरा टॉपिक अभी इस वीडियो के अंदर सिर्फ आपसे bsc nursing के बारे में चर्चा करना है, bsc nursing के बारे में बात करना है, तो मैं bsc nursing के बारे में बात करूंगा। पैरामेडिकल के बारे में सेपरेटली हम चर्चा करेंगे एक सेपरेट वीडियो के अंदर। तो अगर बात हो रही है यहाँ पे bsc nursing को लेके, तो bsc nursing के लिए सबसे पहले एम्स में क्या है क्या नहीं है। तो जो हमारा एम्स इंस्टीट्यूट है, यहां पर आपका सेपरेट एक एग्जाम होता है, नीट के द्वारा नहीं, एम्स खुद एग्जाम कंडक्ट करवाती है, दिल्ली एम्स, सारे एम्स के लिए। हर एम्स का अलग एग्जाम नहीं होता, ऑल एम्स, ये सारे एम्स जितने भी इंडिया में हैं उन सब का एक ही एग्जाम होता है, वन एग्जाम ओनली। उससे फिर आप अलग अलग एम्स में जा सकते हो, चाहे गुवाहाटी जाओ, चाहे उत्तराखंड जाओ, चाहे राजस्थान एम्स, तो जहां जहां एम्स है उन स्टेट्स में आप जा सकते हो। जैसे कि राजस्थान में जोधपुर एम्स हो गया आपका, ठीक है, हल्द्वानी हो गया आपका, आपका नागपुर हो गया, रायपुर हो गया। तो इस तरीके से आप जा सकते हो अलग अलग एम्स में। उसका एग्जाम एक ही होता है, अलग अलग एम्स के एग्जाम नहीं होते हैं। जो आप सुनते हो अलग अलग एम्स के एग्जाम, वो आपकी ग्रेजुएशन के बाद में जब आप जॉब पर्पज होता है वहां पे होते हैं। तो इन सब एम्स में आप जा सकते हो, जो भी मैंने आपको बताया कि bsc nursing के लिए सोलह एम्स आपके पास में है जो कोर्सेज करवाते हैं। अब इन एम्स के लिए एग्जाम होता है, एक ही एग्जाम होता है। और अब इस एग्जाम की खासियत क्या है? इस एग्जाम की पहली खासियत है कि ये ऑनलाइन एग्जाम होता है, यानी सीबीटी होता है। दूसरी खासियत इस एग्जाम की है कि इसमें आपका physics, chemistry, bio plus English, sorry plus GK, GS ये पूछा जाता है। यहां पे अगर मैं क्वेश्चन पूछूं तो थर्टी क्वेश्चन इससे, थर्टी क्वेश्चन इससे, थर्टी क्वेश्चन इससे और टेन क्वेश्चन इससे, यानी टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हो गए आपके। एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, इसका मतलब यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का पेपर है। यहाँ पे वन थर्ड आपकी नेगेटिव है और आपको दो घंटे मिलते हैं पेपर करने के लिए। तो ये आपकी नेगेटिव मार्किंग हो गई। ये आपके एग्जाम पैटर्न मैंने आपको बता दिया। वहीं अगर इसमें इसका सिलेबस बात करूं तो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का सिलेबस आता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि ये सिर्फ ओनली गर्ल्स दे सकती है, ओनली फॉर गर्ल्स। कौन सी गर्ल्स? जिनका क्लास ट्वेल्थ के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो था। मैथ्स वाली नहीं दे सकती। हाँ, एडिशनल में अगर आपके सब्जेक्ट्स हैं बायोलॉजी या मैथ्स तो आप दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये सारे फीचर तो मैंने आपको एम्स एग्जाम्स के बता दिए, कैसे पढ़ना होता है, क्या चीजें हैं, हम बोर्ड एग्जाम्स के साथ में या बोर्ड एग्जाम के बाद क्या करें कि हम एग्जाम को निकाल पाए, तो मैं उसी के बारे में बात करूंगा। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या चीजें या चैलेंजेस आते हैं। जैसे हमारे बोर्ड एग्जाम खत्म हुए तो हम डाइवर्सिफाई, हम भटकने शुरू हो जाते हैं। आप में से बहुत सारे ऐसे मेरे प्यारे छोटे भाई बहन हैं जो भटकते हैं। अब कैसे भटकते हैं? हम जनरली क्या करते हैं, बोर्ड एग्जाम खत्म हुए, अब रिलैक्स चाहिए अपने को, क्या चाहिए, आराम चाहिए अपने को, तो हम प्रोकास्टिनेट करते हैं, यार आज से नहीं कल से शुरू करूंगा। आज और कल में क्या डिफरेंस है कि आज आज है, कल कभी नहीं आता, कल किसी का नहीं आता, क्योंकि कल भी आप यही कहोगे कल से शुरू करूंगा, तो कल एक ऐसा वर्ड है जो कभी किसी की जिंदगी में नहीं आता, और आज ऐसा वर्ड है जो हर किसी की जिंदगी में अभी एट ए प्रेजेंट टाइम में है। तो अगर आपने तय कर लिया है कि मुझे करना है तो बस करना है, प्रोकास्टिनेशन नहीं करना है, चीजों को आगे नहीं भगाना है कि कल से कर लूंगा, थोड़ी देर बाद में कर लूंगा, ये चीजें नहीं करनी है। माना कि आप बोर्ड एग्जाम देके फ्री हो रहे हो, बोर्ड एग्जाम चल रहे हैं आपके, लेकिन अब अगर आपने रेस्ट कर लिया तो एक साल का ड्रॉप आपका हो जाएगा। हमको एक साल का ड्रॉप नहीं चाहिए। दूसरी बड़ी बात, एग्जाम से फ्री हुए, अब कोई वेब सीरीज आ रखी थी उस वक्त छोड़ी थी हमने बोर्ड एग्जाम के चक्कर में, अब वो करूंगा। अरे कुछ महीने और सेक्रीफाइस कर लो, ये सेक्रीफाइस अगर आपने कर लिए ना, जिंदगी बहुत आसान हो जाएगी। तो सबसे पहली बात तो हमको प्रोकास्टिनेशन नहीं करना है।
के बाद में करूंगा, इससे बाहर आ जाओ। दूसरी बड़ी बात, web series, phone, Instagram, reels, इन सबसे बाहर आ जाओ। कुछ महीने की बातें हैं, उसके बाद में आराम से देखना। यार अपने मम्मी पापा आपको खुद आईपैड ला के देंगे कि हाँ बेटा ले। अब आप सोचो, आईफोन नहीं आईपैड की बात कर रहा हूं मैं, लेकिन तब जब आप एम्स में होगे, क्योंकि आईपैड एम्स वाले बच्चों के हाथ में अच्छा लगता है, ध्यान रखना इस बात को, लगना चाहिए कि हाँ ये मेडिकल स्टूडेंट है। अब आपने कभी देखा है आर्ट्स कॉमर्स वालों को आईपैड लेके घूमते हुए? लेकिन आपने देखा है कि हाँ आईआईटीएन हो, आईआईटीएन भी इतने नहीं होते जितने मेडिकल वाले होते हैं, आईपैड साथ रखते हैं। क्यों? क्योंकि अपने आप में रुतबा होता है उसका, लेकिन वो ऐसे ही नहीं मिलता, उसके लिए जी जान लगानी पड़ती है। कभी कभी अगर जी जलाने से जिंदगी रोशन हो जाती है तो हमको वो जी जला लेना चाहिए। अब सबसे बड़ी बात, इतनी सारी चीजें हम करते हैं, फिर हमको लगता है सर एग्जाम हो रहा है, हमारा दिमाग फट गया हमारा, हम बर्न आउट हो जाते हैं। ये सारी चीजें हमको कुछ वक्त तक हैंडल करनी, क्योंकि अगर हमने ये चीजें नहीं की ना तो इसका रिजल्ट क्या निकलेगा पता है आपको? इसका रिजल्ट निकलेगा आपका ये फेलियर आपकी जिंदगी में देखने को मिलेगा। अब आप में से कौन ऐसा बच्चा है जो चाहता है कि मुझे फेलियर मिले? कोई है ऐसा? अगर कोई है तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि हाँ मेरे को फेलियर चाहिए। अगर चाहिए फेलियर तो आप वीडियो को अभी स्किप करो एंड जाओ, आप रील्स देखिए, इंस्टाग्राम पे मजे करिए। लेकिन जिसको लगता है कि नहीं सर मैं जिंदगी के इतने साल मैंने दे दिए, अपना ट्वेल्थ एग्जाम मैंने बहुत अच्छे से निकाला, अगर मैं कुछ गिने चुने तीन महीने और मेहनत कर लूंगा तो मेरा फ्यूचर अपने एम्स में होगा। जैसे दूसरे बच्चे ड्रॉप करते हैं, तैयारी करते हैं, मेरा बिना ड्रॉप के तैयारी होगी, मैं बिना ड्रॉप के सीधा पहुंच जाऊंगा। ये अपने आप में एक बहुत बेस्ट अचीवमेंट है। तो करना है ना, अगर तय है तब तो भाई आ जाओ, क्योंकि अगर आपने नहीं किया तो होगा क्या पता है, आप ड्रॉप लोगे, साल दर साल ड्रॉप लोगे, फेल फेल फेल, तब जाके आपको यहां पे दिमाग में बत्ती खुलेगी कि हाँ यार अब तो मेरे को करना ही पड़ेगा, तो तब जाके आप सेलेक्ट होगे। तो ध्यान रखो, हमको ये फेलियर की सीढ़ियां नहीं चढ़नी है, हमको ड्रॉप नहीं लेना है, हमको इसी बार सेलेक्ट होना है, हमको इसी बार सेलेक्ट होना है। हमको क्या करना है, बस इस घड़ी की तरह मेहनत करनी है कंसिस्टेंसी के साथ में। हमको कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं चाहिए, हमको कोई प्रोक्रास्टिनेशन नहीं चाहिए, हम बस मेहनत करेंगे, क्योंकि हम जितना हार्डवर्क करेंगे वो हार्डवर्क हमको पे जरूर करेगा। क्योंकि हमने पढ़ा है थर्मोडायनेमिक्स के अंदर कि जितनी एनर्जी हम देंगे वो एनर्जी लौट के हमको जरूर आएगी। इतना फिजिक्स तो जानते हैं ना, तो बस साइंस है वही है, हर चीज लौट के मिलती है वापस हमको। तो अब सबसे पहली बात कि आप खुद से क्वेश्चन करो, इतना अगर आप वीडियो देख चुके हो तो आप खुद से क्वेश्चन करो कि क्या मैं इस वीडियो को टाइम पास के लिए देख रहा हूं, या फिर मैं खुद सिंसियर हूं कि हां मुझे बोर्ड एग्जाम के बाद ट्वेल्थ निकालना है। अगर निकालना है तो ask the question from you, आपको खुद से क्वेश्चन पूछना पड़ेगा। मिरर के सामने खड़े हो, पूछो कि क्या मैं कर रहा हूं वो सही कर रहा हूं। अगर जवाब नहीं आता है तो सही चीजें करना शुरू करो, क्योंकि यही मौका है, यही एज है, यही उम्र है, यही समय है आपके पास। क्योंकि वक्त के पास में इतना समय नहीं है कि वो आपको दोबारा वक्त दे सके।
ध्यान रखिएगा। अब मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो हो सकता है वीडियो को स्किप करके निकल गए हो, और जो अभी तक देख रहा है इसका मतलब उसने सोच लिया कि मुझे करना है। तो जिसको करना है वो कमेंट सेक्शन में बता दो कि सर हाँ I can do it, बस आप बताओ कैसे फॉलो करनी है चीजें, क्या करना है मेरे को, तो वो आगे देखे वीडियो को। अब सबसे पहले आप अपने एग्जाम को देखो, अपने एग्जाम पैटर्न को देखो। अब हमारे पास में एग्जाम पैटर्न हमारा एम्स है, हमको पता है, हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। क्या करना है हमको, हमने देखा सर हमारे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, फिजिक्स के अंदर हमारे पास में तीस क्वेश्चन आते हैं, केमिस्ट्री में हमारे पास में तीस क्वेश्चन आते हैं और बायोलॉजी में हमारे पास तीस क्वेश्चन आते हैं। अब पीछे बची हमारे पास जीके एक, उससे दस क्वेश्चन आते हैं। इसको हम थोड़ी देर के लिए स्किप करते हैं। अगर हमने इतना भी कर लिया नाइंटी क्वेश्चन, एम्स की लास्ट ईयर की कट ऑफ गई थी 89 टॉपर लेके आया था। लास्ट ईयर 2023 की बात कर रहा हूं, एम्स का टॉपर जो था वो 89 परसेंटाइल लेके आया था। इसका मतलब 89 स्कोर किया था ना उसने, तो मतलब उसने जीके छोड़ भी दिया हो तब भी उसने एक क्वेश्चन गलत किया या एक क्वेश्चन छोड़ के आया वो। तो सोचो बिना जीके के भी हम एम्स दिल्ली की बात कर रहा हूं, rank first, all India rank first लेके आ सकते हैं एम्स जीके को छोड़ के। तो थोड़ी देर के लिए स्किप करो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पे फोकस करेंगे। हमने डिसाइड कर लिया, क्लियर है माइंड में कि हाँ हमको क्या करना है, पक्का पक्का। अब क्या करेंगे अपन, हम इसको पढ़ना है। अब सबसे पहले तो अपना गोल डिसाइड करो। हमारे पास में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो है, जीके थोड़ी देर के लिए हमने स्किप कर दिया, क्लियर है? ओके सर, अगर क्लियर है अब हम आते हैं एग्जाम के पैटर्न को समझते हैं। अब एग्जाम के पैटर्न को आप समझोगे इतने में टाइम गुजर जाएगा, क्योंकि समझने में करीब करीब हमको हफ्ता दस दिन लग जाता है। हमको सौ चीज देखनी पड़ती है, कहां से क्या क्वेश्चन आया, चीजें याद रखनी पड़ती है। हम किस लिए, मैं आपका जय भैया किस लिए हूं, पिछले आठ नौ सालों से पढ़ा रहा हूं मैं, आठ नौ सालों का करियर एक्सपीरियंस है कि हाँ क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस एग्जाम में पूछे जाते हैं और कौन सा क्वेश्चन किस एग्जाम में आ रखा है। तो सबसे बड़ी बात, अगर मैं एम्स के बारे में बात करूं तो एम्स में थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी आपके आते हैं, ध्यान रखिए, न्यूमेरिकल सेगमेंट भी आता है। इसका मतलब अगर मैं सबसे पहले थ्योरेटिकल सेगमेंट पे फोकस करूं तो आसानी से मैं एम्स के अंदर 20 से 25 क्वेश्चन निकाल लूंगा, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को मिला के। अगर मैं बात करूं, सॉरी केमिस्ट्री और फिजिक्स को मिला के 25 क्वेश्चन मैं निकाल सकता हूं आराम से। उसके बाद में मेरे पास में बचेंगे जो क्वेश्चन वो न्यूमेरिकल होंगे। उसके बाद में मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीट होते हैं। सर कहां से रिपीट होता है? एम्स का पेपर है ये, तो एम्स के क्वेश्चंस नीट से रिपीट करेंगे। डेटास बदलते हैं बेटा, ध्यान रखना, डेटास बदलते हैं। जेईई मेन एडवांस की बात नहीं कर रहा मैं, मेन की बात कर रहा हूं, रिपीट करते हैं। यूपी के क्वेश्चंस रिपीट करते हैं, महाराष्ट्र के क्वेश्चंस रिपीट करते हैं। अब आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे कि भैया हमको कैसे पता चलेगा क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं। बहुत जल्दी आपके जय भैया आपके लिए एम्स बेस्ड मैं एक बुक निकालने वाला हूं, बहुत जल्दी इसमें मैं आपको दस मॉडल पेपर दूंगा, और वो मॉडल पेपर नहीं होंगे, वो एम्स के पीवाईक्यू क्वेश्चन पेपर होंगे, जिसमें मैं कुछ ऐसे क्वेश्चन भी मर्ज करूंगा जो आने वाले एग्जाम में आपके साथ गिरेंगे। यानी एकदम कंपाइल करूंगा पीवाईक्यू भी और साथ ही साथ में नए एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी। आपको इतना शानदार मैं एक मैकेनिज्म बना के दूंगा कि क्वेश्चंस बिल्डअप होंगे। और आप ध्यान रखना, अगर आपने वो दस मॉडल पेपर किए, आप एम्स की आत्मा बाहर निकाल लोगे कि एम्स क्या चीज है, क्या पूछता है।
और खुदा ना खास्ता अगर बहुत अच्छा हुआ ना, आप ध्यान रखना एक भी कॉन्सेप्ट बाहर से नहीं होगा, एक भी कॉन्सेप्ट, क्योंकि हर एक क्वेश्चन पे मेहनत कर रहे हैं हम, हर एक क्वेश्चन पे मेहनत कर रहे हैं। बहुत जल्दी आपको बुक मिल जाएगी इसकी, ध्यान रखना प्योरली सिर्फ AIIMS based, purely AIIMS based. तो जो बच्चा एम्स के लिए तैयारी करना चाहता है डेफिनेटली इस बुक को ले सकता है, बहुत जल्दी आने वाली है ये। सेकंड चीज, 78 इजीली स्कोर कर सकते हो। अब 78 अगर इजीली स्कोर करने का मतलब क्या, इतने क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं और इतने क्वेश्चन, आज सोचो कि इसका मतलब सर नए क्वेश्चन कितने फ्रेम होते हैं। 22 क्वेश्चन एम्स में हर साल नए बनने की कोशिश होती है। कितने नए क्वेश्चन जो किसी ना किसी एग्जाम में नहीं आ रखे होते या फिर मुझे एनालिसिस नहीं हुआ। मैं ये कहूंगा कि मैंने इन 22 क्वेश्चन को नया ही देखा है हर बार, लमसम लमसम एवरेज बात करूं 22 से 25 क्वेश्चन, बाकी 78 क्वेश्चन मुझे कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में देखने को मिल गए। इसका मतलब 78 क्वेश्चंस अपने आप में आप सोचो कि दिल्ली एम्स की कट ऑफ अगर 89 जा रही है, उससे 11 नंबर ही तो कम है। इसका मतलब आपको अगर आप कैटेगरी वाइज ओबीसी एसटीआई ईडब्ल्यूएस में आते हो तो आपको मिल सकता है एम्स दिल्ली। आप भोपाल जोधपुर एम्स में टॉप रैंक पर आओगे तो सपना क्यों नहीं साकार करें हम। ये चीजें बहुत आसान और फिजिबल हैं, बस हम इस एंगल से कभी देखते ही नहीं है। एम्स नाम सुनते ही हमारे दिमाग में आता है हार्ड एग्जाम है, नहीं होगा हमसे। अरे आज सब कुछ होगा, निकालने वाले आप जैसे प्यारे प्यारे छोटे भाई बहन तो होते हैं मेरे, या कोई एलियन होता है या कोई इंग्लैंड से आता है, नहीं आते ना, सब मां के पेट से आते हैं, हमारे बीच में से लोग निकल के आते हैं। तो तैयारी आसानी से हो सकती है, बस हमको जी जान लगाना है। अब इसके बाद बात करूं हमको करना क्या है, हमको स्टडी करनी है। अब पावर ऑफ इफेक्टिव टॉपिक्स, अब ये मैंने ऑलरेडी बता रखा है यूट्यूब पे, 40% सिलेबस अगर आपने कवर किया तो 75% आप स्कोर कर जाओगे। भैया हमको कैसे पता चलेगा कि 75% स्कोर करने के लिए 40% टॉपिक कौन सा है, क्या करें, कहां से क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, इसका भी सॉल्यूशन मेरे पास में है, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। आपको करना कुछ नहीं है, जय अकेडमी के चैनल्स पे जाना है। सिंपली आप यहां पे चैनल पे आओगे जय अकेडमी के, यहां मैंने ऑलरेडी आपको अपडेट कर रखी है चीजें कुछ, जैसे कि आप देखिए, आप सबसे पहले मेरे चैनल पे आएंगे, यहां पे आपको वीडियो सेगमेंट में आना है। वीडियो सेगमेंट में मैंने ऑलरेडी 25, 75 एंड 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स निकाल के दिए हुए हैं आपको। ये देखिए बायोलॉजी के 75 टॉपिक्स, आपके एग्जाम में क्वेश्चन कितने आएंगे 30 ना, मैंने 75 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स निकाल के दिए जहां से एग्जाम में क्वेश्चन गिरेंगे, और सेम इन 75 टॉपिक से मैं आपको क्वेश्चंस भी निकाल के दूंगा। कहां? उस बुक के अंदर, जहां 10 मॉडल पेपर्स होंगे, 11 12 सब समराइज फॉर्म में। सेम चीज आप देखो यहां पे केमिस्ट्री के 50 टॉपिक्स, तो मैंने वो टॉपिक्स दिए हैं सारे। चैप्टर्स की बात नहीं कर रहा मैं, टॉपिक्स की बात कर रहा हूं। केमिकल बॉन्डिंग में एमओटी हो गया, वेस्पर थ्योरी हो गया, हाइब्रिडाइजेशन हो गया, इस तरीके की चीजें, फाजान्स रूल हो गया, थर्मल स्टेबिलिटी हो गई, ये क्वेश्चन है वहां पे। फिजिक्स के अंदर बात करें तो यहां पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कि आपका के वैल्यू हो गया, स्प्रिंग कांस्टेंट हो गया, फ्रिक्शन में काइनेटिक फ्रिक्शन हो गए, इस तरीके के टॉपिक्स मैंने आपको दे रखे हैं। यंग मॉड्यूलस हो गया, यहां से क्वेश्चन आएगा, वेव नंबर हो गया, क्वेश्चन आएगा, और न्यूक्लियर में बात करें आपका रेडियो एक्टिविटी पे हो गया, टाइम पीरियड पे हो गया, इस तरीके के टॉपिक्स मैंने आपको दे रखे हैं जो एग्जाम में आएंगे। हर एक चीज आप बस की कॉपी बनाओ, नोट डाउन करो। जो बुक्स मैं देखूंगा आपको टेन मॉडल पेपर्स की, वो आपके लिए रामबाण है। मैंने बोला आपको फिर से कि आप एम्स की आत्मा बाहर निकाल दोगे कि हाँ यही तो एम्स एग्जैक्टली पूछता है, और जो पूछता है वही अगर हमने काम किया तो डेफिनेटली हम अचीव कर जाएंगे हमारे 40% सिलेबस को कवर करके 75% स्कोर। तो सबसे आसान चीज है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम है, हमारे पास में वक्त है करीब करीब अब पिचहत्तर दिन का। इस पिचहत्तर दिन में ये सबसे पहले टारगेट हमको यहां करना है। अर्जुन बन जाओ, और ये आपके मछली की आंख है, चालीस परसेंट सिलेबस, और वो मैंने फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में टॉपिक्स आपको दे रखे हैं। तो फिजिक्स की मछली दे दी, केमिस्ट्री की मछली दे दी, बायोलॉजी की मछली मैंने आपको दे दी। अब अर्जुन बनना आपके हाथ में कि आप कैसे अर्जुन बनते हो। आगे बढ़े, अब देखो आपको स्ट्रेटजी क्या प्लान करनी है पढ़ने के लिए। आपको सबसे पहले अपना स्केड्यूल बनाना अच्छा सा, जैसे भी आपका हो दिनचर्या। बहुत सारे बच्चे रात में पढ़ते हैं, मेरी तरह बहुत सारे बच्चे ऐसे सुबह जल्दी उठ के पढ़ते हैं। तो आप अपने हिसाब से फिजिबली टाइम टेबल बनाओ, स्केड्यूल बनाओ अपना, जिसमें आप मैक्सिमम टाइम, कुछ महीनों की बातें हैं यार, दो तीन महीने जी जला लो अपना, क्योंकि जिंदगी रोशन हो जाएगी। इन तीन चार महीनों में आठ नौ घंटे मेहनत कर लो। आठ नौ घंटे मेहनत इसलिए बोल रहा हूं मैं क्योंकि बच्चे ऐसे भी हैं जो पिछले छह महीने से पढ़ाई कर रहे हैं, वो रोज पांच घंटे पढ़ रहे हैं, उनसे आगे आना है तो हमसे उनसे दुगनी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे पास टाइम उनसे कई गुना कम है। तो यहां मेहनत हमको करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी है आपको, एक्टिव नोट्स बनाने हैं। क्या बनाने हैं? एक्टिव नोट्स मतलब लिख लिख कर चीजें ध्यान रखनी है। मैक्सिमाइज लर्निंग सोर्सेज, आप यूट्यूब से पढ़िए, आप जय अकेडमी के बैच में जो आपको कंसाइज मटेरियल दे रखा है ना भाई साहब, मैंने revision, mind maps, crash courses के अंदर सारी चीजें दे रखी है, बहुत सिस्टमैटिक तरीके से चीजें लेके आ रहे वाला हूं मैं। तो अगर आपने जय अकेडमी को फॉलो कर रहे हो ना, यहां पे अगर आप जय अकेडमी को फॉलो कर रहे हो, यहां के बैचेस को फॉलो कर रहे हो ना, आपको दुनिया की कोई चीज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं खुद इतना प्रिसाइजली कंटेंट आपको दे रहा हूं जिससे आपका रिवीजन हो जाए, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, आपकी प्रैक्टिस हो जाए, और practice make a man perfect, आप बन जाओगे दशरथ मांझी। क्योंकि बनना ही पड़ेगा, हमको एग्जाम निकालना है तो फोकस होना ही पड़ेगा। उसके बाद बात करें रिटेंशन। अब रिटेंशन कैसे लेके आएंगे हम? रिकॉइलिंग करके। और रिकॉइलिंग कैसे करेंगे? हर संडे आपके टेस्ट होते हैं, हर संडे डीपीपी रिवाइज करो, क्रैश कोर्स करो, इतने सारे टेस्ट मैंने आपके दे दिए हैं ना, फ्री मॉक टेस्ट मैंने दे रखे हैं, टेस्ट सीरीज आपकी स्टार्ट हो रही है, और जो मैं बुक देने वाला हूं आप सबको, ठीक है, आप बुक के अंदर टेन मॉडल पेपर से एम्स बेस, आप उससे करिए। इतने शानदार रिविजन रिकॉलेक्शन, आपका रिटेंशन पावर बढ़ जाएगा। और माइंडफुल लर्निंग का मतलब हो गया माइंड मैप्स के जरिए, माइंड मैप्स, फ्लैश कार्ड, सब कुछ आपको मिलेगा जय अकेडमी के एप्लीकेशन पे। ये आपके बैचेस में आपको सारी चीजें मिल जाएगी। क्या कर मिल जाएगी? सारी चीजें बैचेस में मिल जाएगी। तो बस ध्यान रखिए, यही एक एक्टिव तरीका है पढ़ने का, क्योंकि पढ़ना तो पड़ेगा, सिलेक्शन चाहिए तो पढ़ना तो पड़ेगा। तो ध्यान रखना, अगर मेहनत नहीं की तो ड्रॉप लेना पड़ेगा। और आप में से मुझे नहीं लगता ऐसा कोई बच्चा होगा, सिंगल बच्चा भी जो ये चाहता मैं ड्रॉप लूं। जो ऑलरेडी ड्रॉप ले चुका है उसको अब वापस नया ड्रॉप नहीं लेना है, अब हमको इसी बार सेलेक्ट होना है। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताना कि हाँ भैया मैं रेडी हूं, बस अब देर है मुझे धक्का लगाने की। तो जय भैया तैयार है आपको धक्का लगाने के लिए, आपको पुश करने के लिए। आप बस अपनी स्टडी को स्टार्ट करो। कैसे करना है, आपको जय अकेडमी के बैचेस मिल जाएंगे। आपका एम्स का उम्मीद 2.0 बैच है, आपका पर्टिकुलर क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है एम्स बेस, आपकी पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है प्रहार और आशा। तो बस आपको अपने एग्जाम पे प्रहार करना है एक आशा की टेस्ट सीरीज को लेके। जब अगर आपके साथ में ये हो, हाँ जिसने already batches regular batches purchase कर रखे हैं उनको ना टेस्ट सीरीज लेनी है ना क्रैश कोर्स लेना, सब चीजें आपको उनमें मिल जाएगी। बस अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, stay happy and stay healthy.